नमस्कार दोस्तों मिरेकल अफ लब में वर्णित एक दूसरी घटना आपको आज बता रहा हूँ एक सोनी दमपत्ती थे वो अपने साथ एक दूसरी परिवार को जिसमें एक 19 साल का लड़का भी था लेकर महराज जी के पास गये महराज जी ने जैसे ही उस लड़के को देखा उन्होंने कहा तुम तो फेल हो गए फेल हो गए तुम तो उसने कहा नहीं महराज जी मैं फेल नहीं हुआ हूँ मुझे तो सेकेंड क्लास मिली है तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं तुम फेल हो गए हो तुमको लगता है सेकेंड क्लास कसी काम की है फिर महराज जीन ने बोला नहीं तुम फेल नहीं हुए हो तुमको फर्स्ट क्लास मिली है लेकिन तुम इसके लायक नहीं हो क्योंकि तुम हमेशा अपने माबाप से जगडा करते रहते हो बजाय बढ़ाई करने के बले ही तुम इसके लायक नहीं हो लेकिन तुमको मिली फर्स्ट क्लास है अब परिस्तित थोड़ी सी अजीब हो गई थी क्योंकि लड़के को सेकेंड क्लास मिला था सोनी दमपत्ती और भी रिजल्ट देख चुके थे रिजल्ट पेपर में छप चुका था और माहराज जी बोल रहे हैं कि लड़का फर्स्ट क्लास पास हुआ है तो थोड़ा सा अजीब लग रहा था तो सोनी दमपत्ती ने फिर उस परिवार को अपने ड्राइवर से घर भेज दिया जब वो ड्राइवर लोटा तो उसके हाथ में एक नोट था जिसमें लिखा था कि असंभव भी आज संभव हो गया अख़बार का परणाम बदल गया है क्योंकि चार एक्जाम के पेपर वापस बुलाए गये थे जिसमें एक उस लड़के का भी था उसका पुनह मुडलांकन हुआ था और लड़के को फर्स्ट क्लास मिल गया था तो ये थे हमारे महराज जी